इस वीडियो में हम OnePlus Nord C4 में सीम डालने का तरीका सिखेंगे अगर आपने रिसेंटली एक OnePlus Nord C4 खरीदा है तो वीडियो में लाश्ट तक जुड़े रहे OnePlus Nord C4 में सीम डालने के लिए आपको सीम इजेक्शन टूल की जोरत पड़ेगी जो की आपको अपने mobile के Box में मिला होगा सीम इजेक्शन टूल इस तरह से पेपर में फसा हुआ राता है जिसे आपको यहां से निकाल लेना है और एक हाथ में होल्ड कर लेना है इसके बाद दूसरे हाथ में mobile को होल्ड करते हुए नीची की और देखेंगे तो आपको Siem Slot का एरिया दिखाए देगा यहाँ पे सबसे लेफ्ट में एक होल दिखाए देगा उस पे आपको Siem Ejection Tool के पीन को डालना है और धीरे से प्रेस करना है Siem Tray बाहर आ जाएगा ऐसे यह आप धीरे से प्रेस करेंगे सिम ट्रे बहुत ही आसानी से बाहर आ जाता है 1 प्लस नोट C4 डुएल सिम को सपोर्ट करता है और दोनों सिम नैनो सिम होनी चाहिए सिम ट्रे में किलियरली सिम 1 और सिम 2 की मार्किंग आप देख सकते हैं अब बताता हूँ आपको कि ट्रे में सिम को कैसे रखना है अपने नैनो सिम को एक हाथ में होल्ड कर लें और मेटल वाले पार्ट को उपर की और रखें इसके बाद यहाँ पर देखिए सिम के लिए कट बना हुआ है और मार्किंग भी की हुई है कि आपके सिम के मेटल पार्ट को उपर की और रखना है तो उस cut से seam के cut को align करते हुए धीरे से press कर देना है जैसे आप press करेंगे हलके से click sound के साथ seam इस तरह से आसानी से fix हो जाता है और ये नहीं गिरता है इसी तरह से seam 2 में भी आपको metal वाले part को उपर रखते हुए cut को align करना है और धीरे से press कर देना है seam 2 वी fix हो जाता है इसे देखिए आपको seam के metal part को उपर की और रखना है और cut से align करते हुए धीरे से press कर देना है seam fix हो जाता है वापस इस seam tray को seam slot में डालना है seam tray में seam 1 के part को उपर की और रखते हुए seam slot में धीरे से इस तरह से हम press करेंगे और अंदर की और डालेंगे जैसे ही थोड़ा अंदर चाला जाएगा फिर हम force डालते हुए उसे अच्छे से sim स्लोट में fix कर देंगे और आपका sim लग चुका है थोड़ी ही देर में देखेंगे कि आपके mobile पे network आ गया है वन प्लस नॉट सी फोर से रिलेटेड और वी टिप्स वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में जैहिन